चुनावी सीजन है तो जन्ता को धमाकेदार ओफर मिलने ही है और सोमवार को मिला भी ओफर दिया है कॉंग्रेस अद्धिक्ष राहूल गांधी ने अइलान किया है कि अगर कॉंग्रेस की सरकार आती है तो देश के 20% सबसे गरीब परिवारों को सालाना 72,000 रुपए दिये जाएंगे आप खुद सुरिये नमस्कार पिछले पाथ सालों में हिंदुस्तान की जनता को बहुत मुश्किले सहनी पड़ी खासतोर से जो हमारे गरीब लोग हैं उनको काफी मुश्किले सहनी पड़ी थी तो अब हम कॉंग्रिस पार्टी ने निर्ने लिया है कि हम हिंदुस्तान के गरीब लोगों को नयाए देने जा रहे हैं नयाए जो हमारा minimum income guarantee का स्कीम है न्यूंतम आई योजना उसका नाम है उसकी मैं details थोड़ी आज आपको बहुत खुशी से गर्व से देना चाता हूँ क्योंकि ये शायद एतिवासिक ऐसा स्कीम हिंदुस्तान को छोड़िए दुन्या में ऐसा स्कीम नहीं किया गया है तो आपने काफी सवाल मुझसे पूछे हैं जहां भी मैं जाता हूँ minimum आमदनी की line क्या होगी और इस स्कीम का की strength क्या होगी इस स्कीम मतलब कितने लोगों को मदद करेगा तो मैं ये आपको हिंदुस्तान की जनता को हिंदुस्तान के गरीमों से कहना चाता हूँ line 12,000 रुपे 12,000 रुपे महीने की होगी हाँ सप्राइज हुए ना मतलब इतना पैसा हिंदुस्तान में भाई और बेनों है तो कंग्रेस पार्टी गैरेंटी करती है कि हिंदुस्तान के 20 प्रतिशद सबसे गरीब परिवारों को शोक मत होना अभी धमा का बढ़ने जाला है 20 प्रतिशद सबसे गरीब परिवारों को हर साल 72 प्रतिशद सबसे गरीब परिवारों को हर जात हर धर्म हर भाशा के गरीब परिवारों को 72 प्रतिशद सबसे गरीब परिवारों को 72 प्रतिशद सबसे गरीब के उनके बैंक अकाउंट में सीधा डाल दिया जाएगा राहूल ने इस मिनमम इंकम गारेंटी स्कीम को समझाते हुए कहा कि इसके तहत हर गरीब की आए 12,000 रुपए सुनिश्चित की जाएगी देकिए मिनमम इंकम लाइन 12,000 रुपए की है जो मिनमम इंकम लाइन और मिनमम उनकी जो इंकम है उसका जो फरक होगा वो सरकार देगी तो मान लो आपकी अगर इंकम 6,000 की है तो जो 12,000 से आपका कम है इंकम उसको टॉप अप करेगी आप आप लोग हैरान लग रहे हो आज शोक लग रहे हो है ना थोड़ा ये क्या हुआ ये कैसे हुआ बाई और बेहनों मैं आपको बता रहा हूँ याद रखिये हर रोज आपसे चोरी की जा रहे है हर रोज आपका पैसा लिया जा रहा है हम अब आपको दिखाएंगे कि इस देश में आपका कितना है क्या है डीटेल्स डीटेल्स हमने पूरा इसको हम चार-पाँच महीने से study कर रहे हैं दुनिया के बहतर economist से हमने detailed में analysis की है ये fiscally prudent scheme होगा इसको हम phases में करेंगे details आप समझना चाहते हैं तो चितामबरम जी और जो हमारी team इस पे काम कर रहे हैं वो आपको खुशी से details दे दिंगे